प्लास टू क्लास अज आपना ट्रेनिंग इन स्पोर्स चैप्टर करांगे लेसन चैप्टर नंबर टैन था और इदे विच आपना बेटा पढ़ांगे कि जिड़े 5 आपना स्पोर्स विच ट्रेनिंग देने हैं स्पोर्स विच उदो आपना किड़े किड़े मैथरी यूज करने हैं ट्रेनिंग दे वेच तां जो फाइव दे फाइव कॉंपोनेंट जड़ी फिजिकल फिटनस देया और ड्वेलप आपां किसी देवेच कर सकीए प्लेयर वेच सो फिजिकल फिटनस दे बेड़ा फाइव कॉंपोनेंट न दे हा से ट्रेंथ, इंडॉरंस, स्पीड, फ्लेक्सिबिल्टी और कॉडिनेटिव अबिल्टी सो इनना नू कल्ले कल्ले नू ड्वेल्प कारन दे वकरे वकरे मैथड है इस तरह इनना नहीं वकरे मैथड है सारे हैं तिन चार चार आपना सारे डिसकस करांगे इतने आंदे नाल वीडियो जो वेखे हो जो नहीं अपना एक वार नहीं समझाई थे फिर दबारा तो उननों री स्टार्ट करके फिर वेख लिए ठीक है पर समझना जरूर है सो इदे वेचे बेटा सबतों पहला से ट्रेंथ था इंडॉरेंस, स्पीड, फ्लेक्सिबिल्ड और कॉडिनेटिबिल्ड ये फिजिकल फिटनस दे कॉंपनेंट है और इनननों अपना ड्वेल्प करने मैथड इदे पढ़ने है लेसन दे वेचे सो अपना सबतों पहलों से ट्रेंथ नों समझांगे भी से ट्रेंथ किया और इदियां टाइपस नों समझांगे उस तों बाद आपन इननों ड्वेल्प करने मैथड समझांगे ठीक है सो सट्रेंथ था नो मैं पहलों में करवाई है कि यहां बच्चे ने जिनना में वीडियोज बेखने उन गया पिछले लेसन देवेच आगी सी की सो सट्रेंथ बेड़ा किया सट्रेंथ हा दा अबिल्टी टू एक्ट अगेंस्ट ओवर कम दा इजिस्टंस इजैनो ऐज सट्रेंथ सो है रिजिस्टंस किसे एख रोज वेची काम करना। रिजिस्टंस की दावा जीड़ी कोल्कावट हो ऑए रिजिस्टंस में मलो अगेंस उर्क करने की बोल थे सट्रेंथ है जिवें अपां मलब तुर देयां ते अपना रिजिस्संस किया साठा सर्फेस जड़ी तरती थे अपना पुश कर देयां एदा ही हार एक मलब रिजिस्संस हो दावाजी ते अपना गेंस वरक कर देयां जिए अपना पानी वेच तैर रहे हैं ते उत्ते रिजिस्संस किया किसे मलब किसे रकावड दे मलब अगेंस एक्ट करना उन्हों की बोल दे से ट्रेंथ बोल दिया और दो तरह दिया पहला स्टैटिक से ट्रेंथ दे रेवेचे बिलकुल मोशन इन दा मोशन लेसन दिया यह जी एक इजेंपल है पुश दा वाल और होल्डिंग दा डंबर ठीक और मोशन दे ऐख और डाइनामिक देब्ज एक्सबोजिव से त्रेंथ पहले अपना मगा क्टिक से ट्रेंथ मोशन दो बिना हुए और डाइनामिक दे बेएचे आसे दिया अंचिमें ट्रेंब मयजीम इक्स्प्लोजिव और से ट्रेंथ इंडुर्सर ठीक और static एक किया यह दि कोई टाइप नियागी डाइनामिक दियां थ्री टाइप से maximum exposure और strength endurance आपके नो कले कले नो देखांगे भी किया so static strength अपना वेखलो definition the ability to act against resistance in motion form is known as motionless sorry the ability to act against resistance in motionless form is known as static strength ठीक है tug of war push the wall holding the dumbbells so उस्तों बाद आगी